आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Qutub ud din Aibak की। तो आपको पता ही है कि, अ, हम बात इस्लामिक इन्वेजन की कर रहे हैं, तो मोहम्मद बिन कासिम, फिर महमूद ऑफ गजनी, महमूद ऑफ गोरी, और आज Qutub ud din Aibak की बात करेंगे। सुल्तान का टाइटल इसने लिया था। सुल्तान और बादशाह में फर्क क्या होता है? सुल्तान इंडिपेंडेंट नहीं होता है, याद रखिएगा। जैसे सुल्तान एक एरिया का मालिक होगा, लेकिन पूरे एरिया का मालिक नहीं होगा, किसी ना किसी के अंडर हो सकता है वो। बादशाह जो होता है, बादशाह वो किंग ऑफ द किंग्स होता है, वो सबसे बड़ा होता है, वो हर आजाद होता है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो बेसिकली यहां पे हम slave dynasty की बात कर रहे हैं, और slave dynasty की बात करें तो आपको ये देखना है, लेकिन उससे पहले आपको देखना है ये हमारा प्रहार बैच लॉन्च हो गया है, लाइव क्लासेस चल रही है, आपको पता ही है। UPSC optional, History optional, PSIR optional, live and recorded class, वो बैच हमने शुरू कर दिया है। तो फटाक से course को अवेल करें, जून तक ही आपके पास वक्त है, एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। चलो, तो बेसिकली ये है slave dynasty. 1206 से लेकर 1290 तक इसको आपको याद करना है बहुत अच्छे तरीके से, डेट याद करनी है। Qutub ud din Aibak ने क्या क्या किया? अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया, पहला, ये जो एग्जाम में पूछा जाता है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में, ठीक है। ये दूसरा, कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क इसने बनाई। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट, कुतुब मीनार, बख्तियार काकी जो संत थे उनके ऊपर कुतुब मीनार बनाई। शुरुआत कर दी थी इसने और 1199 में ही इसकी शुरुआत हो गई थी, लेकिन कंप्लीट Qutub ud din Aibak नहीं कर पाए। याद रखना, कंप्लीट इसके दामाद इल्तुतमिश ने किया, जिसकी बायोग्राफी हम कल देखेंगे। तो ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट इसके काम रहे हैं। अब हम कहानी पे आ जाते हैं। बेसिकली Qutub ud din Aibak एक स्लेव था, एक गुलाम था, और नाम ही है गुलाम वंश, मामलूक डायनेस्टी भी इसको बोला जाता है, याद रखना। और ये टर्क्स थे। तो ये आप देख सकते हो ना, पूरा पाकिस्तान और ये पूरा ये नॉर्थ वाला जो रीजन है, ये slave dynasty के पास था। Qutub ud din Aibak अभी बहुत फैला नहीं, अभी वो यहीं तक ही आया है बस। ये वाला रीजन अभी जब बलबन आ गया ना तो एक्सपैंड होगा, और यहां पे भी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, इतना आसान नहीं है। तो अभी Qutub ud din Aibak की बात करते हैं तो ये एक स्लेव था, गुलाम था, इसको खरीदा गया था, इसके मास्टर ने इसको खरीदा था। फिर महमूद ऑफ घोरी को इसने ज्वाइन किया, जिसकी बात हमने की थी। ग्यारह सौ बानवे में जब महमूद ऑफ घोरी जीता था तो ये अपने इस गुलामों को छोड़ गया था यहाँ पे कि जो तुम रूल करो, कोई दिक्कत नहीं है, और तुम मेरे नाम पे जो है एक्सपैंड करो, फैलाओ, क्या दिक्कत है, जहां जा रहे हो फैलाओ। लेकिन यहां पे राजा बड़े तगड़े, तो Qutub ud din Aibak ने कैंपेन्स की। अहिलवारा ग्यारह सौ सत्तानवे में गुजरात के अहिलवारा को जीता इसने। फिर बनारस, बदायूं, कन्नौज, क्योंकि हुआ क्या था ना कि ग्यारह सौ बानवे के बाद बहुत सारे जो एरिया मोहम्मद घोरी को लगा वो हमारे हैं, सब आज़ाद हो गए। बोला कि यार हमारा ही है, हमारा ही रूल चलेगा। तो Qutub ud din Aibak ने नहीं भैया ऐसा तो नहीं हो पाएगा, रूल तो हमारा है। तो यहाँ पे Qutub ud din Aibak आया और उसको लखबख्श बोला जाता था, इसको लखबख्श बोला जाता था। बड़ा डोने, ये बड़ा दानवीर था, बहुत दानी था एक तरीके से, और दानी था और अच्छा था। हालांकि देखो टॉलरेंट सब थे, इनटॉलरेंट सब थे हिंदुओं के खिलाफ। कोई ऐसा नहीं है जिसने मंदिरों पर हमला नहीं किया, जिसने यूनिवर्सिटीज में हमला नहीं किया। तो इनटॉलरेंट सब थे, लेकिन सबको यह पता था कि अगर हिंदुओं को साथ में नहीं लेके चलेंगे तो हम यहाँ टिक ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तो लखबख्श इसको बोला जाता था। इसका ये कई बार सवाल पूछ लिया जाता कि कौन सा एम्परर लखबख्श के नाम से जाना जाता था, तो वो Qutub ud din Aibak था, ठीक है। ऐबक इसका वैसे बचपन का नाम था। ये हुआ तो ग्यारह सौ सत्तानवे से इसकी कैंपेन जो है वो शुरू हुई और बहुत जल्दी इसने, एफिशिएंट जनरल भी था और उसको पता था लोगों को साथ में कैसे लेके चलना है, तो लोगों के प्रति बहुत ज्यादा प्रिय था, ठीक है। अब बारह सौ छह में महमूद गोरी को मार दिया गया, वापस जा रहा था अफगानिस्तान, बताया था ना, मार दिया गया ये। अब जब महमूद ऑफ घोरी, अभी तो महमूद ऑफ घोरी ने अपने गवर्नर्स को तैनात करके रखा हुआ है, जैसे अब जैसे Qutub ud din Aibak को इंडियन प्रोविंस का, इसको जो आप देख सकते हो ना मैप में, ये इसको इंडियन प्रोविंस जो महमूद गोरी के पास थे उसका इसको कार्यभार दिया गया था और वहां का गवर्नर बनाया गया था। अब इसमें दो और थे, एक तो ताजिदुद्दीन कबाचा, नहीं नासिरुद्दीन कबाचा और ताजिदुद्दीन यालदौस, ये दो और थे। बेसिकली जब बारह सौ छह में महमूद घोरी की मृत्यु हुई तो यहां पे तीन कैंडिडेट्स थे कि अब गद्दी पे कौन बैठेगा, तो कबाचा, यालदौस और ऐबक, ये तीन कैंडिडेट्स थे और ये तीनों ही बड़े बढ़िया थे। अब जैसे Qutub ud din Aibak इंडियन सब कॉन्टिनेंट देख रहा था, कबाचा की बात करें तो उसको मुल्तान पाकिस्तान वाला एरिया दे दिया गया, यालदूस को पंजाब वाला एरिया दे दिया गया। तो तीनों में आपस में काफी लड़ाई होती रहती थी, क्योंकि महमूद घोरी तो चला गया था, उसको तो लेना देना था नहीं, तो काफी लड़ाई होती थी तीनों में। कई बार ऐबक जो है वो पंजाब चला जाता था, पंजाब के कुछ कुछ प्रोविंस को, लेकिन वहां पे कौन रूल कर रहा था, कबाचा। वो आता था, वो इनको मार के भगाता था। मुश्किल थी तीनों में। तो अब क्या करता था Qutub ud din Aibak, मैरिटल अलायंस करता था, जो अकबर करता था। जैसे इसने आ, अपनी जो बहन की शादी है वो यालदौस से करवा दी, कबाचा की बेटी से शादी कर ली इसने, ये हिसाब किताब था। तो ताकि रिलेशन बना रहे और मेरी गद्दी को कोई क्वेश्चन ना कर सके। तो बारह सौ छह में जब महमूद गोरी मरा और फाइनली जो महमूद गोरी का भतीजा था बोलता है इधर आओ बेटा इधर आओ, बोला क्या, आज से तुम सुल्तान, you are free from slavery, आज से तुम स्लेव नहीं रहोगे, तुम सुल्तान हो।
रॉकी बाय बन गए भैया Qutub ud din Aibak 1206 में, और 1206 से लेकर 1210 तक रहा, खाली चार साल तक था। इसने अपनी बेटी की शादी इल्तुतमिश से करवाई, जो कि अगला था, वो भी गुलाम था। तो एफिशिएंट जनरल था, लोगों में काफी ज्यादा प्रिय था। अहिलवारा, बाकी ये नॉर्थ इंडिया के काफी टाउन्स इसने जीते, इंडियन सब कॉन्टिनेंट का गवर्नर था। और ये जो कबाचा और तब, कबाचा और ये यालदौस थे, पावर स्ट्रगल हुई, लेकिन अल्टीमेटली Qutub ud din Aibak जीता, ठीक है। और 1210 में बहुत फर्जी मौत हुई थी, पोलो खेलते हुए, चौगन खेलते हुए ये घोड़े से गिर गया था, चौगन या पोलो खेलते हुए घोड़े से गिर गया, मर गया। तो चार साल तक ये रहा। अब इसके बाद आया इल्तुतमिश। अब इल्तुतमिश की कहानी बहुत जबरदस्त है, शानदार है इल्तुतमिश की कहानी। इल्तुतमिश 1210 से लेकर 1236 तक रहा, कहानी कल हम देखेंगे। और इल्तुतमिश ने बहुत कुछ किया। मंगोल्स, चंगेज खान इसी समय भारत आया था और इल्तुतमिश ने क्या भगाने में उसको कामयाब रहा। मंगोल्स कभी भारत में विजय कर ही नहीं पाए, चंगेज खान का टेरर था हर जगह, लेकिन भारत में नहीं आ पाए। क्यों ऐसा हुआ वो हम जानेंगे कल। और अब इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान, और आपको बता दूं कि Qutub ud din Aibak की बेटी से इल्तुतमिश ने शादी की थी, शादी की थी, ठीक है। तो बहुत कुछ बाद में तुर्काने चहलगंज इल्तुतमिश ने बनाए, जो ग्रुप ऑफ फोर्टी नोबल्स थे, और बाद में यही चालीस नोबल्स जो थे ये तख्ता पलट करते थे, ये किंग मेकर हो गए थे, और इन्हीं में से निकला बलबन, जिसने अल्टीमेटली एक्सपेंशन किया और गेम ही पलट दिया, खेला बदल दिया। तो वो हम कल बात करेंगे। ये Qutub ud din Aibak का लेक्चर, इसको शेयर करो। सेशन फोर है ये, कल सेशन फाइव हम देखेंगे। इस्लामिक इन्वेजन का इतिहास जारी है, और हमारे UPSC प्रहार बैच को जरूर ज्वाइन करो। Thank you so much.